झारखंड में विभागीय अधिकारियों के लापरवाही और उनके दोष के कारण झारखंड में रोज शिक्षकों की नौकरी दांव पर लगी हुई है, उनकी नौकरी जाने के खतरे में है। हालांकि इन शिक्षकों के कोई भी कसूर नहीं है। आइए आपको हम पूरी वाक्य बताने का प्रयास करते हैं जिसमें शिक्षकों की नौकरी दांव पर कैसे लग गई है। मामला Palamu jile ke Chhatarpur तथा नौडीहा बाजार से जुड़ा हुआ है, जिसमें वहां के लगभग 400 पारा शिक्षकों की नियुक्ति को अवैध बताया जा रहा है और बताया जा रहा है कि उन्होंने बिना अर्हता पूरी किए ही नौकरी ले ली, जिसके कारण कई बार कमेटियों के गठन किया गया और अंतिम अनुशंसा दे दी गई कि इनकी नियुक्ति अवैध है। बिना अर्हता की जहां तक बात की जाए तो शिक्षकों के पास उस समय जो विभाग के द्वारा जो निर्धारित पात्रताएं दी गई थी उसके अनुकूल उनकी बहालियां की गई थी। यहाँ तक ग्राम शिक्षा समिति के द्वारा उनके चयन का प्रोसेस पूरा किया गया। उसके साथ ही प्रखंड अनुमोदन के लिए विभागीय अधिकारियों के द्वारा प्रखंड से लेकर जिला तक पहुंचा गया और जब जिला के द्वारा अनुमोदित किया गया उसके बाद उन्हें विद्यालयों में नियुक्ति किया गया। लेकिन परिस्थिति अभी ऐसी नज़र आ रही है कि ग्राम शिक्षा समिति के चयन के बाद प्रखंड शिक्षा समिति के अनुमोदन नहीं होने के कारण उन शिक्षकों की नियुक्ति दांव पर लग चुकी है। जबकि प्रखंड शिक्षा समिति के अनुमोदन की पूरा जिम्मा विभागीय अधिकारियों का था। ग्राम शिक्षा समिति तक शिक्षक सीमित थे और उसके बाद पंजी प्रखंड कार्यालयों में जमा हो जाता था और गोपनीय तरीके से वहां अनुमोदन की प्रक्रिया आगे बढ़ती थी और जिला तक पहुंचता था, उसके साथ ही नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होती थी। लेकिन परिस्थिति ऐसी हो गई है कि विभागीय पदाधिकारियों ने अनुमोदन शायद नहीं कराया और उसका भुक्तभोगी वहां के पारा शिक्षक बने हुए हैं। अब उनकी नौकरी भी दांव पर लगी हुई है। बताया जा रहा है कि Palamu के Chhatarpur तथा नौडीहा बाजार में तीन सौ निन्यानवे पारा शिक्षकों की नियुक्ति बिना आवश्यक अर्हता की हुई। इन दोनों प्रखंडों में कुल एक हज़ार पचपन पारा शिक्षकों की नियुक्ति हुई थी, जिसमें पाँच सौ बारह पारा शिक्षकों की नियुक्ति अवैध रूप में हुई है। इनकी नियुक्ति में आवश्यक प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया है। इनमें एक सौ तेरह पारा शिक्षक आवश्यक अर्हता तो रखते थे, लेकिन इनकी नियुक्ति में भी निर्धारित प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया। वहीं तीन सौ निन्यानवे पारा शिक्षकों के मामले में न तो पारा शिक्षक आवश्यक अर्हता रखते थे और न ही उनकी नियुक्ति में निर्धारित मापदंड का पालन किया गया। प्रमंडलीय आयुक्त की अध्यक्षता वाली कमेटी ने अपनी जांच रिपोर्ट में स्पष्ट कर दिया है कि अवैध नियुक्ति के लिए तत्कालीन उस समय के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी जो थे वो जिम्मेदार थे।
इसके बावजूद भी शिक्षकों की नियुक्ति जाना समझ से परे नजर आ रहा है। जांच रिपोर्ट में कहा गया है कि ग्राम शिक्षा समिति के द्वारा चयनित पारा शिक्षकों का प्रखंड शिक्षा समिति के द्वारा अनुमोदन कराने का दायित्व प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी का था, लेकिन उन पारा शिक्षकों के प्रखंड द्वारा अनुमोदन नहीं कराया गया, जिसके कारण उन शिक्षकों की नियुक्ति दांव पर लगी हुई है। हालांकि कमेटी ने उस समय के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों को विभागीय कार्रवाई करने का भी अनुशंसा किया है, लेकिन बात यहाँ ये उठती है कि उन पदाधिकारियों के चलते लगभग 400 पारा शिक्षकों की नियुक्ति अगर चली जाती है, जो 20 वर्षों से काम करते हुए अब तक अपनी सारी उम्र सीमा गंवा दी और अब वो कहीं के नहीं रहे। इसके बाद अगर उनकी नौकरी नौकरी जाती है तो उन पारा शिक्षकों के साथ साथ परिवार का भी आर्थिक बोझ उनके सर पर आ जाता है और अचानक ऐसे में उनके साथ एक विकट परिस्थितियां सामने नज़र आ जा आ रही है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ग्राम शिक्षा समिति के से अगर चयन की प्रक्रिया पूरी नहीं होती तो शायद कहीं न कहीं शिक्षक दोषी नजर आते, लेकिन अगर यहाँ से चयन की प्रक्रिया विधिवत रूप से पूरी हो गई है तो प्रखंड और जिला का अनुमोदन विभागीय पदाधिकारियों का काम था, लेकिन अधिकारियों ने अनुमोदन की प्रक्रिया पूरी किए बिना शिक्षकों की नियुक्ति दे दी, जिसके कारण उनके सामने अब एक नई समस्या आ गई है और उलझन सामने नजर आता दिख रही है। कई बार कमेटियों की रिपोर्ट आ, आने के बाद अब तक उनकी नियुक्ति बरकरार थी, लेकिन फिर से एक बार उलझन सामने आ चुका है और शिक्षकों की नियुक्ति दांव पर लगी हुई है। आइए आपको बताएंगे ताज़ा अपडेट इस वीडियो में अभी यहीं तक।